हेलो दोस्तों आरके मिक्स इंटर्टेन्मेंट चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों आज इस व्यूडियो में मैंने एच पी का प्रिंटर खरीदा है ब्लैक इंड वाइट प्रिंटर जिसका नाम है लेजर जैट प्रो पी वन वन जिरो एड इसके इसके अन्बोक्सिंग कर करके मगर दोस्तों यह सब करने से पहले यह आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नूटिफिकेशन के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियो टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल जा देता हूं इसमें जो हमारा समान निकलेगा प्रिंटर एक सीडी एक कोड केबल दूसरी जो कंप्यूटर के साथ अटेच होईगी यह यूस्वी वाली है और हमारा एक कार्ट्रेज निकलेगा अठासी एक इसमें कार्ट्रेज डलता है ठीक है दोस्तों यह अपरेटिंग सिस्टम आगर आपके पास है तो यह फीचर्स होने चाहिए आपके कंप्यूटर में तभी इंस्टोल होगा विंडू होती है वह यह विंडू 7 है तो और 350emb free HD space CD-ROM और USB और विंडू विस्कता है तो अमारी 512 MB RAM होने चीए साड़े 300MB Free HD Space CD-ROM और USB और अगर हमारी Windows XP है तो 512MB RAM साड़े 300MB Free HD Space और CD-ROM और USB यह requirements है इस printer को install करने के लिए और दोस्तों इसके features क्या क्या है 88A का इसके अंदर cartridge डलता है और cartridge की सबसे अच्छी खास बात यह है कि यह cartridge सूकता नहीं है जैसे दूसरे जो cartridge होते वह सूक जाते हैं और यह cartridge यह सूकता नहीं है जैसे हम घरों में बहुत कम printer निकालते हैं ओफिसों में तो फिर भी निकल जाते हैं लेकिन घर में कम निकालते हैं तो इसकी वज़े से यह problem होती है अक्सर की cartridge सूख जाता है जिसकी वज़े से नुकसान होता है तो यह cartridge इसमें powder होता है तो इसलिए यह सूखता नहीं है सबसे बढ़िया जो इसका फायदा है मुझे जो लगता है वो यह अधासी एकी cartridge है और दोस्तों यह 1500 पेज कि निकाल सकता है एक cartridge से तो पंदरासो पेज निकाल सकता है और भी इसके फीचर से हैं जैसे आपके जैसे इसकी जो वह होती है ट्रे वगरा कि यह देखिए एक मिनिट के अंदर ए ए फ जो साइस के पेपर होते है वो अठारा पेज लगबग निकाल देता है अ अहारा पेज लगबग क्याशा पेज एक मिनाट के अंदर यह 417 का एक मेन मीनिनिकालेगा काफी अच्छी स्फीड घेड़सोई होते हैं जो पेपर ट्रे रखी होती जिसमें पेपर हम लैंक पेपर रखते जुए, उसके अंदर 500 SIT रख सकते हैं, काफ़ी स्पेस होता है, एक साथ रख सकते हैं, ठीक है दोस्थों, आप Multiple Paper Sizes, मतलब आप A4 के लगा सकते हैं, लग लग तक size के पेपर लगा सकते हैं तो सेव इनर्जी को है ठीक है तो सबसे पहले आम इसको क्छोगते हैं कि यह हम ब्लेड से काट रहे क्योंकि काफी अच्छी टेप लगी हुए आप इसको सेफटी से काटें बच्चों-बच्चों की सामने ब्लेड का यूज ना करें यह देखिए सबसे पहले खौलती यह है इस ब्लेड को सैड रखें यह हमारे सबसे पहले इंस्ट्रेक्शन्स बुक निकलती है सारी इसमें जो गाइड है गाइड है यह सब वही पेपर हैं कितने साइज के कैसे है क्या क्या निकलेगा यह सारी चीज है है यह सारी हमारे इस टेक्शन्स पेपर से इसका हम साइड रख देते हैं उसके बाद यह सीडी निकलती है कि इसके अंदर जिसे हम इंस्ट्रॉल करते वक्त यह चाहिए होती है यह हमारे केवल निकलती है यह पावर पलक का है और यह हमारी कंप्युटर में जुडएगी य केबल एक निकलिन है ये दूसरी केबल है येए हमारी USB की अएक प्रिंटर में लगेगी और एक कप्रिटर के अंदर लगएगी ये पाँवर के लिए था ये कम्प्रिटर से jouer प्रिश्ट नेट पड़ेंगे यह हमारा बोक्स में यह खाली है अब इसको आम साइड कर देते हैं यह हमारा यह प्रिंटर है यह थर्मा को लठाई यह हमारी पूरी पैकिंग है खोलो यह हर जगह से पैक होता है इसे वेट आई यह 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 हमारा प्रिंट रहा है ठीक है दोस्तों अभी यह भी पैक है इसके अंदर बहुत सारी चीज़े एक कार्टरेज हमारे फ्री मिलते हैं वह इसके अंदर यह मैं अभी आपको दिखाता हूं यह कार्टरेज यह हमारा प्रिंटर है यह देखिए केलकुल नया है ठीक है दोस्तों यह देगे इसके अंदर हम पेज रखते हैं इसको हम चोड़ा कर सकते हैं जैसे पेपर की यहां से यह निकलता है हम इसको हम यहां फिट कर देता है अकसर लोगों को पता नहीं होता है पेपर ऊड़ रहे रहे ने के लिए ताकि उड़े ना इसके लिए होता है यह साड में यहां लगा दो यह पावर ओन उफकाग बटन होता है यह लाइट्स के होता है ठीक है दोस्तों अब मैं यह हमारा पेपर इसकी वज़ए से पेपर नीचे नहीं गिरता इसको लंबा भी कर सकते हैं और पेपर यहां के रुख जाए इसके लिए हम यह ऐसे खोल लेते हैं इसको बंद भी कर सकत हुआ है यह थर्मा कोल रहां से अब खीचो यह खीचो यह खीचो अब कीचे उसे यह लेगी यह इसके साथ कि और पुछी के अंदर ऐसी चीज नहीं है यह अंदर से होता है जिसके अंदर यह रोलर जाता है दोस्तों यह जो कार्ट्रेज होती है हमारी यह सील पैक कार्ट्रेज होती है जिसे हमें खोलना पड़ता है खोलने के लिए हमें पहले यह अटानी पड़ती है और फिर यह खीचनी पड़ती है यह यहां पर होती है इसमें यह खीचेगी खीचो यह देखें अब हमारा यह रैड़ी हो गया है यूज तरने लिए ठीक दोस्तों यह पूरा हमारा काटेज अब ये प्रिंटर हमारा पुल्कुल रैड़ी ए प्रिंट निकालने के लिए अभी अमने इंस्टॉलने के ये मैंने unboxing कि ये मारा printer है और फिर के लिए सःी काफि यूज्ज करने के लिए गर के लिए एकदम Forte office में भी maximum यही होता है लेकिन है dwelling ऐक दम perfect है तो आप इसको मेरे preference आगर चाहें तो इसको कर सकते हैं तो दोस्तों यह यह हमारा प्रिंटर था अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी इसके अंबॉक्सिंग अच्छी लगी वीडियो अच्छी लगी तो इसे दोस्तों लाइक करें और जिनको अगर प्रिंटर लेने हैं तो उनके साथ इसे वीडियो को शेर कर सकते हैं मैं इसके लिए कि पूछ सकते हैं और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को जबा करें और नूटिफिकेशन के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियो टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सकें धन्यवाद दोस्तों जाए हिंद